हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है NothingImpossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्जाम 2023 और इसके साथ ही साथ करंट टाइम में जो आपका एग्जाम होने वाला है उसके भी पॉइंट ऑफ व्यू से 500 प्लस क्वेश्चन की सीरीज जो हमने स्टार्ट की थी, आज उसका पार्ट 22 है। और ये जितने भी क्वेश्चन मैं अभी आपको करा रहा हूँ ये 2022 में जो आपके मल्टीपल सेट में एग्जाम हुए हैं पेपर वन के, वहीं से ये सारे क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ विथ एक्सप्लेनेशन या डिटेल्स के साथ जो है मैं कराने का प्रयास कर रहा हूँ। तो आपको करना क्या है कि सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट करना है। मेरे आंसर देने से पहले आपको अपना आंसर बताना है, तब आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। और आपका एग्जाम धीरे-धीरे क्लोज आता जा रहा है, तो आप अपने तैयारी के लिए जो समय है उसको इंक्रीज कर दीजिए, यानी बढ़ा दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप पढ़िए, फिर उसके बाद से प्रैक्टिस सेट सॉल्व करिए और इस तरीके से आप अपने तैयारी को जो है बूस्ट कर सकते हैं ताकि आप अपने एग्जाम में बेहतर परफॉर्म करें और जो भी आप चाहते हैं नेट या जेआरएफ उसको क्लियर कर सकें। तो उम्मीद है कि वीडियो को स्टार्टिंग से, अ, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप देखेंगे और सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 301, क्योंकि लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 300 तक क्वेश्चन को कवर किया था। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि धीरे-धीरे हम अपने 500 प्लस क्वेश्चन सीरीज की तरफ आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि ये 500 प्लस क्वेश्चन आपका जल्द ही कवर हो जाएगा। अब देखिए, ये क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा रहा है, ये क्वेश्चन है आपका कम्युनिकेशन वाले यूनिट से, जो आपका संचार या संप्रेषण है। तो बोला क्या जा रहा है कि संप्रेषण में शब्दार्थ बाधा किससे संबंधित है। जो शब्दार्थ बाधा होता है वो किससे संबंधित है, आपको इन चारों विकल्पों में से बताना है। पहला है आपका मुख्यार्थ से, बी है आपका विविध असंपृथकता से, और सी है आपका सत्य से, और डी है आपका एकल अर्थ वाला। तो इन चारों में से आपको राइट आंसर बताना है कि जो कम्युनिकेशन या संप्रेषण होता है, जब आप बातचीत करते हैं तो उस दौरान शब्दार्थ बाधा किससे संबंधित हो सकता है। तो आप अपना राइट आंसर जरूर दें, क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर विविध संपृक्तार्थ जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब कैसे होगा, अब ये क्या है, आपके लिए नया वर्ड लग रहा होगा, किसी को पता होगा तो इसको भी आप जान लीजिए। देखिए, शब्दार्थ बाधा शब्दों के विभिन्न अर्थों और संचार में उपयोग किए जाने वाले अन्य प्रतीकों के कारण उत्पन्न होने वाले प्रेषक, यानी जिसके द्वारा जो इन्फॉर्मेशन प्रेषक की जाती है जिसको बोला जाता है, और प्रापक यानी कि जो इन्फॉर्मेशन प्राप्त करता है के मध्य गलतफहमी को संदर्भित करता है। यानी कि ये जो विविध संपृक्तार्थ है ये जो है प्रेषक और प्रापक के मध्य जो गलतफहमी है, शब्दों जैसे बोला जा रहा है, तो उसको ये स्पष्ट करता है। और संप्रेषण में शब्दार्थ बाधा जो है विविध संपृक्तार्थ से है जो आपका पूरी तरीके से संबंधित है। तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा और आप सभी ने right answer option number B comment box में बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 302 और ये भी क्वेश्चन आपका कम्युनिकेशन वाले यूनिट से पूछा गया है। अब देखिए इसमें बोला क्या जा रहा है कि एक संस्थान के प्रधानाचार्य को एक लिपिक से प्राप्त अवकाश का प्रार्थना पत्र किस संप्रेषण का उदाहरण है, ये आपको बताना है। यानी कि एक संस्थान के प्रधानाचार्य को एक लिपिक से प्राप्त अवकाश का प्रार्थना पत्र जो होता है वो किस प्रकार के कम्युनिकेशन या संप्रेषण का उदाहरण है। आप भी जो है बहुत एप्लीकेशन लिखते होंगे अपने स्कूल टाइम में, जो है छुट्टी के लिए एप्लीकेशन लिखते होंगे, मैं बीमार हूँ या ज़रूरी काम पड़ जाता है, ऐसे तरीके से आप एप्लीकेशन लिखते हैं। पहला जो यहाँ पर दिया गया है आपका ऑप्शन अधोमुखी संप्रेषण, बी आपका दिया गया ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण, सी दिया गया यहाँ पर क्षैतिज संप्रेषण और डी दिया गया यहाँ पर सामान्य संप्रेषण। तो इसका राइट आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वमुखी यानी कि अपवर्ड कम्युनिकेशन इसको बोला जाता है। अब इसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए एक संस्थान के प्रधानाचार्य को एक लिपिक से प्राप्त अवकाश का प्रार्थना पत्र जो है ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण का एक एग्जाम्पल है। और अधोमुखी के बारे में हम जान लेते हैं। ऊर्ध्वमुखी आपको समझ में आएगा, अपवर्ड कम्युनिकेशन यानी ऊपर की तरफ ये जा रहा है इसलिए अपवर्ड इसको बोला गया है। अब यहाँ पर जो आपका अधोमुखी बोला गया इसके बारे में समझ लेते हैं। मान लीजिए कि अभी ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण पूछ लिया गया, हो सकता है अधोमुखी संप्रेषण पूछ लिया जाए तो अधोमुखी संप्रेषण उच्च से निम्न पद की ओर होता है, जैसे कि शिक्षक से छात्र, मालिक से कर्मी के मध्य हुआ संप्रेषण, यानी कि जैसे कि नाम से ही आपको समझ में आ रहा है डाउनवर्ड यानी ऊपर से नीचे की तरफ, यानी शिक्षक से छात्र की तरफ, और इसके साथ ही साथ जैसे कि मैंने बोला कि मालिक से कर्मचारी की तरफ, और अपवर्ड में ऊपर की तरफ यानी कि जो आपके हायर अथॉरिटी होगा उनको आप एप्लीकेशन लिखते हैं। फिर उसके बाद से आगे इसमें आपका क्षैतिज संप्रेषण आपका दिया गया है। तो क्षैतिज जो है ये सभी कर्मियों और आपसी छात्रों, मित्र मंडली, शिक्षक गणों के मध्य होने वाले संप्रेषण को जो है यहाँ पर आपका हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन यानी कि क्षैतिज संप्रेषण कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। और इसमें संप्रेषण समान पद वाले व्यक्तियों के मध्य होता है, यानी हॉरिजॉन्टल का मतलब समान, डाउनवर्ड का मतलब ऊपर से नीचे की तरफ, अपवर्ड का मतलब जो है नीचे से ऊपर की तरफ। तो उम्मीद करता हूँ ये सारे डिटेल्स आपको क्लियर हो गए होंगे और आप सभी ने right answer option number B comment box में बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 303 यानी कि 303वां क्वेश्चन यह हमारा होगा। और ये भी क्वेश्चन आपका कम्युनिकेशन वाले यूनिट से है, तो आपको पता है कि प्रत्येक यूनिट से 5 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। हो सकता है कभी काल को एक आध क्वेश्चन ऊपर नीचे होता है, लेकिन 5 क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। बोला क्या जा रहा है कि संप्रेषण के डैश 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 इस प्रकार में एक सर्वर से सूचना प्राप्त करने की मांग द्वारा सेवार्थी स्वयं व्यवहार प्रारंभ करता है। अब इस ये डैश वाली जगह पे क्या होगा ये आपको बताने का प्रयास करना है। पहला ऑप्शन है शिक्षा प्रौद्योगिकी, बी ऑप्शन है आपका पुल प्रौद्योगिकी, और सी ऑप्शन है प्राचीन प्रौद्योगिकी, और डी ऑप्शन है पुष प्रौद्योगिकी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है कि ये जो डैश डैश है यहाँ पर क्या आपका होगा। अब देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा राइट आंसर, पुल प्रौद्योगिकी जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि आपको याद रखना है कि संप्रेषण के पुल प्रौद्योगिकी में एक सर्वर से सूचना प्राप्त करने की मांग द्वारा सेवार्थी यानी कि स्वयं व्यवहार प्रारंभ करता है और वेब पेज को वेब ब्राउजर के माध्यम से डाउनलोड करना पुल तकनीक का एक बेहतर एग्जाम्पल है। यानी कि यहाँ पर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये आईसीटी से भी रिलेट करता है आपका क्वेश्चन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी अगर आपने राइट आंसर बताया तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 304 और ये क्वेश्चन आपका टीचिंग एप्टीट्यूड से यहाँ पर लिया गया है और अभिकथन और कारण के फॉर्म में ये आपका क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलता ही मिलता है। तो इसमें थोड़ा सा समझ को चेक किया जाता है। सिंपल क्वेश्चन वन लाइनर में अगर आपको दे दिया जाए तो आप डायरेक्ट आंसर बता दोगे। तो ऐसे क्वेश्चन देकर जो है आपसे अंडरस्टैंडिंग लेवल जो आपका कॉन्सेप्ट से ये पूछा जाता है क्वेश्चन की आपकी समझ क्या है वो पता चलती है। अब देखिए यहाँ पर अभिकथन ए में बोला क्या जा रहा है कि शिक्षक की तरफ से राय बना लेना संप्रेषण की एक बाधा है। कारण आर बोला जा रहा है कि प्रभावी अधिगम परिणाम के लिए शिक्षक को विद्यार्थियों के संदोष को प्रकट करना चाहिए। तो अब कारण और अभिकथन को अच्छे से समझना है, जैसे कि यहाँ पर बोला जा रहा है, और ऑप्शन ए, बी और सी और डी में से आपको अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जो है बताने का प्रयास करना है। तो इसका राइट आंसर आप सभी जरूर बताएँ। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ए सत्य है परंतु आपका आर क्या हो जाएगा, गलत है, यानी अभिकथन आपका सही है लेकिन कारण आपका गलत हो जाएगा। तो याद रखना है यहाँ पर आपको कि शिक्षक की तरफ से राय बना लेना संप्रेषण की एक बाधा होती है और यह अभिकथन आपका सत्य है जो कि आपका पहले ये दिया गया है, और लेकिन दिया गया कारण जो है पूरी तरीके से आपका गलत है, क्योंकि प्रभावी अधिगम परिणाम के लिए शिक्षक को विद्यार्थियों के सदोष को प्रकट नहीं करना होता है, यानी उसकी कमियों को बताना नहीं होता है अगर आप प्रभावी यहाँ पर आपका अधिगम चल रहा है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है, बल्कि उसके सदोष के निकारण यानी कि उसका निवारण करने में जो है सहयोग उसका करना चाहिए। जबकि यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, उसके समस्या को, कमियों को प्रकट करना, उसके दोष देना कि तुम कमज़ोर हो या ऐसे हो, इसकी वजह से आप पढ़ नहीं पा रहे हो। तो कारण आपको ऐसे ही पता चल रहा है कि ये गलत हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर, सॉरी इसको सही से मैं लिख देता हूँ, ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 305, 305 है ये, और ये क्वेश्चन आपका लॉजिकल रीजनिंग से लिया गया है। देखिए लॉजिकल रीजनिंग से क्वेश्चन कराने के बारे में कमेंट बॉक्स में काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे। तो जैसे कि मैंने बताया कि जो युक्ति युक्त तर्क यानी लॉजिकल रीजनिंग वाला आपका यूनिट है, वहाँ से पहले जो आसमान काला है तो पानी सफ़ेद है, इस तरीके से कई सारे क्वेश्चन बनते थे पहले, लेकिन अब ज़्यादातर जो है भारतीय तर्कशास्त्र, हेत्वाभास, तर्क दोष, इससे क्वेश्चन ज़्यादातर आपको लॉजिकल रीजनिंग से देखने को मिल रहा है। बाकी मैथमेटिकल वाले पार्ट में जो पाँच क्वेश्चन पूछे जाने हैं उसमें से तीन क्वेश्चन आपसे मैथमेटिकल क्वेश्चन कैलकुलेशन के पूछ ले जाते हैं, उसी के अंतर्गत रीजनिंग के एक आध दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी आपका लॉजिकल रीजनिंग से ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अब बोला क्या जा रहा है कि आगमनात्मक तर्क वाक्यों पर निम्नलिखित में से कौन से कथन सही तरीके से लागू होते हैं। आगमनात्मक तर्क वाक्य आप समझ पा रहे होंगे। आगमनात्मक का मतलब क्या होता है, पहले एग्जाम्पल टू रूल, इसके बारे में आपको पता है, और फिर निगमनात्मक में क्या होता है, आपका नियम से एग्जाम्पल के तरफ जाना। तो आपको यहाँ पर आप समझ लेना है। पहला दिया गया है वे न तो अंतिम रूप से वैध है और न ही अवैध है। दूसरा दिया गया है नए आधार वाक्य को शामिल करने से तर्क वाक्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तीसरा दिया गया है नए आधार वाक्य को शामिल करने से तर्क वाक्य सशक्त दुर्बल हो सकता है। और चौथा दिया गया निरपेक्ष आवश्यकता वाले आधार वाक्य से निष्कर्ष निकलते हैं। नीचे दिए गए विकल्पों में से आपको अपना राइट आंसर बताना है कि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथे में से कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन काफी अच्छा है, स्टैंडर्ड क्वेश्चन का अच्छा है, ऐसा नहीं कि इजी क्वेश्चन है, एक आध दो क्वेश्चन इजी पूछे जाते हैं हर यूनिट में, बाकी आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या दिया गया आपका पहला और तीसरा आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। वे न तो अंतिम रूप में वैध है और न ही अवैध है, और इसके साथ साथ नए आधार वाक्य को शामिल करने से तर्क वाक्य सशक्त दुर्बल हो सकता है। तो ये जो है आगमनात्मक तर्क वाक्यों पर इन सभी कथनों में से सही तरीके से लागू होता है, यानी कि पहला और तीसरा यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो अगर आपने option number B right answer बताया तो ये आपका सही आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 306 यानी 306 है, और ये भी एलआर यानी कि लॉजिकल रीजनिंग से है, युक्तियुक्त तर्क से है। इस तर्क वाक्य में दोष को बताइए। तो यहाँ पर एक आपको स्टेटमेंट या कथन या वाक्य दिया गया है और इसमें तर्क दोष जो है आपको बताना है, ठीक है। तो पहला देखिए बोला क्या जा रहा है, इसको पहले पढ़ लीजिए आप। सभी पुरुष जो महिला को समझते हैं वे संभवतः श्रेष्ठ पति होते हैं। सभी संभवतः श्रेष्ठ पति असीमित धैर्य वाले होते हैं, इसलिए कुछ असीमित धैर्य वाले पुरुष वे पुरुष हैं जो महिला को समझते हैं। अब इस पूरे वाक्य को समझना है, देन उसके बाद से बताना है कि इस वाक्य में कौन सा तर्क दोष है। पहला दिया गया है कि अव्याप्त साध्य दोष, यहाँ पर एक दोष ही एक्स्ट्रा हो गया आपका। फिर उसके बाद से बी जो है आपका अव्याप्त पक्ष दोष, और फिर उसके बाद से सी है आपका अस्तित्व विग्रह दोष, और उसके बाद से डी है आपका अव्याप्त हेतु दोष। तो इसमें से कौन सा दोष है ये आपको बताने का प्रयास करना है। तो काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, लॉजिकल रीजनिंग के बारे में आप बार-बार कमेंट कर रहे हैं तो ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अस्तित्व विग्रह दोष जो है यहाँ पर हो जाएगा, यानी कि एसेंशियल फैलेसी हो जाएगा आपका।
सॉरी इसेंशियल नहीं होगा, ये एक्सीडेंशियल जो है पॉलिसी आपका हो जाएगा, एक्सीडेंशियल, ये आपको याद रखना है, यानी अस्तित्व दोष या अस्तित्व अभिग्रह दोष ये आपका हो जाएगा। यानी कि सभी पुरुष जो महिलाओं को समझते हैं वे संभवतः श्रेष्ठ पति होते हैं, ऐसा नहीं है कि जो महिलाओं को समझते हैं वो श्रेष्ठ पति हो सकते हैं, ठीक है। सभी संभवतः श्रेष्ठ पति असीमित धैर्य वाले होते हैं, इसलिए कुछ असीमित धैर्य वाले वे पुरुष जो महिलाओं को समझते हैं। तो यहाँ पर जो आपसे दोष पूछा गया है वो आपका अस्तित्व अभिग्रह दोष हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तो अगर आपने option number C right answer बताया तो ये आपका सही आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है question number three zero, three zero seven है ये आपका, और ये भी क्वेश्चन आपका लॉजिकल रीजनिंग से यहाँ पर लिया गया है। अब देखिए बोला क्या जा रहा है, मेरे आंसर देने से पहले आपको आंसर देना है, तब जाकर आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इस तरीके से आपका माइंड वर्क करेगा। मैं आंसर ही बता दूंगा तो आपका माइंड जो है सोचेगा ही नहीं, जब सोचेगा नहीं तो क्वेश्चन सॉल्व करने की कैपेबिलिटी डेवलप आपके माइंड में नहीं होगी। इस बात को याद रखना है, खुद से प्रयास आपको करते रहना है। बोला क्या जा रहा है कि न्याय सिद्धांत में केवल साध्य पद से अवसर रूप में संबंधित होने हेतु अनुमान को क्या कहा जाता है जब यह इसके हेतु पद पर आधारित होता है। तो आपको इन चारों विकल्पों में से राइट आंसर बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए ऐसा ही क्वेश्चन आपको लॉजिकल रीजनिंग से मिलेगा, जैसे कि आप बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको अभ्यास यहाँ पर करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। केवल अन्वयी जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। पूछा क्या गया था कि जब यह इसके हेतु पद पर आधारित होता है तो आपका केवल अन्वयी ये आपका होगा। देखिए याद रखना है आपको, एक अनुमान केवल अन्वयी तब कहलाता है जब वह मध्य पद पर आधारित होता है जो केवल सकारात्मक रूप से प्रमुख शब्द से संबंधित होता है। उदाहरण के तौर पे आपको यहाँ पर जानना है कि सभी जानने योग्य वस्तुएं नाम्य है, मतलब जिस जिस वस्तु को आप जानते हैं वो सारे वस्तु नाम्य है, फेमस है। और पॉट एक जानने योग्य वस्तु है, इसलिए पॉट एक नामनीय वस्तु आपकी होगी। तो ये एग्जाम्पल के तौर पे दिया गया है कि किस प्रकार से एक अनुमान में केवल अन्वयी तब वो कहलाता है जब वह मध्य पद पर पूरी तरीके से आधारित होता है, जो केवल सकारात्मक रूप से प्रमुख शब्द से संबंधित आपका होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 308 और ये भी क्वेश्चन आपका लॉजिकल रीजनिंग से यहाँ पर लिया गया है और ये स्टेटमेंट के फॉर्म में है। देखिए पहले स्टेटमेंट में बोला जा रहा है कि अनुमान के न्याय सिद्धांत में साध्य पद हेतु पद के बिना अस्तित्ववान हो सकता है। कथन दूसरा बोला जा रहा है कि न्याय सिद्धांत के अनुसार हेतु पद साध्य पद के बिना अस्तित्ववान नहीं हो सकता है। दोनों कथन को समझ लेना है आपको, फिर ऑप्शन ए और बी और सी डी में से अपना आंसर बताने का प्रयास करना है। कुछ पढ़ने योग्य है, अगर आप चाहते हो कि इस वाले यूनिट में आप स्कोर बेहतर करें तो आप इस यूनिट को पहले पढ़ें, फिर उसके बाद से जो है आप इनके क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें तो इस यूनिट में आप जो है मैक्सिमम स्कोर ले पाएंगे।
देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कथन पहला और दूसरा दोनों आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। यानी कि अनुमान के न्याय सिद्धांत में साध्य पद हेतु पद के बिना अस्तित्ववान हो सकता है, ये बात याद रखना, ये लाइन आपसे पूछा जाए तो। फिर इसके बाद से तथा न्याय सिद्धांत के अनुसार हेतु पद साध्य पद के बिना अस्तित्ववान नहीं रह सकता है, इसलिए दिए गए कथन में जो है पहला तथा कथन दूसरा दोनों सत्य हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन ए हमारा क्या होगा, राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 309 यानी 309 है और ये क्वेश्चन आपका आईसीटी वाले से है और आईसीटी से ही मुझे कमेंट आया था कि सर आईसीटी वाले यूनिट से भी करंट अफेयर जो है करा दीजिए, फिर उसके बाद पीपल एंड एनवायरनमेंट से भी करा दीजिए, हायर एजुकेशन से करा दीजिए। देखिए आपके सामने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, क्या करंट अफेयर का क्वेश्चन आपको आईसीटी में देखने को मिलता है, मिल जाता है कभी, जैसे कि उस समय स्वयं का और इस तरीके से मूक से हायर एजुकेशन में जो आपका चलन बढ़ा था तो उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे गए थे, अभी भी पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं पूछे जाते हैं। तो ब्लूटूथ क्या है ये आपको बताना है। ब्लूटूथ का पहले आपको इस्तेमाल करते थे, अभी भी आप इस्तेमाल करते हो। एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में आपको डेटा शेयर करना हो, चाहे वीडियो हो, इमेज फाइल्स हो, तो आप ब्लूटूथ का इस्तेमाल करते हैं। देखिए यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है वायरलेस एल ए एन प्रोटोकॉल होता है, बी है लघु ले, लघु रेंज डाटा प्रसारण प्रोटोकॉल है, और सी है अंतः प्रचालनीय प्रोटोकॉल है, और डी दिया गया है समकक्षी यानी कि पीयर से समकक्षी नेटवर्किंग प्रोटोकॉल है। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है, बहुत इस्तेमाल करते हैं आप, लेकिन राइट आंसर अभी आपको बताना है। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लघु रेंज डाटा प्रसारण प्रोटोकॉल आपका ब्लूटूथ होता है, ये आपको याद रखना है। देखिए ब्लूटूथ जो है लघु रेंज डाटा प्रसारण प्रोटोकॉल होता है और इसे मुख्य रूप से वायर कनेक्शन के विकल्प के रूप में आसपास के पोर्टेबल उपकरणों के मध्य फाइलों का आदान प्रदान करने के लिए और सेल फोन तथा म्यूजिक प्लेयर को वायरलेस हेडफोन से जोड़ने के लिए इस ब्लूटूथ का इस्तेमाल किया जाता है, यानी लघु रेंज डाटा प्रसारण प्रोटोकॉल। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे तरीके से क्लियर यहां पर हो रहा होगा। अब इसको इंग्लिश में भी आपको याद रखना है, हिंदी में तो ये हो गया जैसे कि short range data transmission protocol ये आपका होता है। तो ऑप्शन बी है राइट आंसर, आपने बताया तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 310 और ये वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा और ये भी क्वेश्चन आपका आईसीटी वाले यूनिट से पूछा गया है। अब देखिए बोला क्या जा रहा है, पिक्सल घनत्व क्या है। आप बोलते हैं ना इतना मेगा पिक्सल कैमरा होना चाहिए तभी फोटो अच्छी आएगी, तो उसी पिक्सल के बारे में पूछा जा रहा है यहाँ पर आपसे। बहुत पिक्सल में आपने फोटो खींचा होगा, लेकिन अब इसका मतलब यहाँ पर आपको बताना। ये क्वेश्चन आपको 2022 के एग्जाम में आईसीटी वाले यूनिट से पूछा गया, ऐसा नहीं कि बहुत पुराना क्वेश्चन है।
अब देखिए ऑप्शन ए में दिया गया है कि एक मॉनिटर पर प्रति कॉलम और प्रति पंक्ति पिक्सल की संख्या, बी है आपका प्रति वर्ग सेंटीमीटर पिक्सल की संख्या, सी है आपका पिक्सल की संख्या जो कि चित्र की बनावट में प्रयुक्त है, और डी जो क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर पिक्सल की संख्या जो कि स्क्रीन डिस्प्ले की बनावट में प्रयुक्त है। अब आपको इन चारों विकल्पों में से अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा राइट आंसर? प्रति सेंटीमीटर पिक्सल की संख्या जो है आपका पिक्सल घनत्व होता है, ये आपको याद रखना है। यानी कि number of pixel per square जो है सेंटीमीटर जो है आपका क्या होता है, पिक्सल घनत्व होता है। किसी भी कंप्यूटर डिस्प्ले याद रखना है, किसी भी कंप्यूटर डिस्प्ले या कंप्यूटर फोटो में प्रोग्राम योग्य रंग की बुनियादी इकाई को पिक्सल कहा जाता है। जैसे कि आपके डिस्प्ले पे तो इमेज या फिगर या वीडियो आप देखते हैं, लेकिन वो कई छोटे-छोटे पिक्सल्स के रूप में आपको वो सारी चीज़ें दिखाई देती हैं, ये आपको याद रखना है। और यह पिक्चर जो है एलिमेंट का संक्षिप्त रूप होता है और दूसरे शब्दों में बहुत सारे छोटे छोटे से मिलकर एक स्क्रीन तैयार होती है, यानी सब छोटे-छोटे जो पिक्सल्स मिलकर एक बड़ी स्क्रीन आपकी तैयार होती है। बहुत ही क्लोज करके आप जब देखोगे तो ऐसे छोटे-छोटे आपको वो बॉक्स के रूप में डिस्प्ले प्रतीत होगा, वही आपका पिक्सल होता है। जितना घना होगा उतना ही आपको क्लियरिटी दिखेगी उसमें, ठीक है। इस तरीके से छोटा ऐसे नहीं दिखेगा आपको जैसे डिस्प्ले देखते हैं, लेकिन बहुत क्लोज करके ऐसे देखेंगे तब जाके ऐसा प्रतीत आपको होगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि कैसे ये राइट आंसर है आपका। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सॉरी, ये लास्ट क्वेश्चन था, लेकिन मैं थोड़ा सा भावनाओं में बह के आगे बोल दिया कि आ, आगे जो है अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ऐसा कुछ नहीं, यहाँ पर जो है आपका टेन क्वेश्चन हमने कवर किया विथ डिटेल्स के साथ। इन टेन क्वेश्चन में आपका कितना स्कोर रहा ये आप मुझे यहाँ पे मैं ऐसे लिख देता हूँ, थोड़ा सा सही से मैं आज लिख नहीं पा रहा हूँ। तो दस में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। किसी क्वेश्चन को लेकर अगर आपको डाउट होता है वो भी आप बताइएगा, किसी और यूनिट से क्वेश्चन चाहिए वो भी बताइएगा। और बात कर लेते हैं, कुछ कमेंट्स आए थे कि सर आप आईसीटी और इसके साथ साथ पीपल डेवलपमेंट इन एनवायरनमेंट हो गया आपका, और इसके साथ साथ हायर एजुकेशन है और एक आध यूनिट और कुछ ऐसे ही मेंशन था, तो उनके करंट अफेयर कराएं। तो देखिए पांच क्वेश्चन आपको प्रत्येक यूनिट से पूछे जाते हैं, तो एक क्वेश्चन हो सकता है संभवतः करंट अफेयर से आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है, सारा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो बाकी चार क्वेश्चन आपने तैयार कर लिया है या नहीं कर लिया मुझे नहीं पता, लेकिन आपको ये भी ध्यान देना है कि जो मैक्सिमम स्कोरिंग जो पार्ट है उस पर ज़्यादा आपको टाइम देना है। कम स्कोरिंग एक दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे और उसी के पीछे आप पूरे पड़े रहेंगे। तो मैं कोशिश करूंगा कि वो एक आध दो क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाएं उनको कवर कराऊं मैं, लेकिन आपको अभी अपने पेपर वन में यूनिट कौन सी आपकी अच्छी नहीं चल रही है, तैयारी नहीं है उसकी, उस पर विशेषकर ध्यान देना है।
मैथ आपका अच्छा होगा तो मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, डाटा इंटरप्रिटेशन, इस तरीके की यूनिट को आप अच्छे से कवर कर लेंगे। और इसके साथ ही साथ जो है और भी यूनिट्स हैं जिसमें आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, उनको भी आप प्रैक्टिस के थ्रू कवर कर लेंगे। कम्युनिकेशन है, आईसीटी है, उसके बाद से आपका रिसर्च एप्टीट्यूड है, टीचिंग एप्टीट्यूड है, हायर एजुकेशन है, इन सभी यूनिट को आपको चेक करना है कि क्या मेरा अच्छे से पूरा क्लियर हो चुका है। तो ये रही बात पीपल डेवलपमेंट इन एनवायरनमेंट में भी एक क्वेश्चन आपको करंट अफेयर से देखने को मिल जाएगा। हायर एजुकेशन में भी जो संबंधित तकनीकी जो है डेवलपमेंट हो रहा है एजुकेशन के सेक्टर में, वो उससे संबंधित एक क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो उम्मीद है कि बातों को आप समझ पा रहे हैं। मैं भी प्रयास करूंगा कि जो आपने रिक्वेस्ट की है उसको फुलफिल कर पाऊं, लेकिन अभी ये सीरीज आपकी कंटिन्यूअस चलेगी और इसको कंप्लीट करने के बाद ही मैं जो है उस पर काम करूंगा, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरे पास किसी भी प्रकार की बहुत बड़ा रिसोर्स नहीं है कि मैं एक दो चार लोग हैं उसमें जल्दी से रिसर्च करना और क्वेश्चन को कलेक्ट करना। जैसे करंट अफेयर आप कह रहे हैं तो उसके लिए रिसर्च करना, हायर एजुकेशन से जुड़ी कौन सी अपडेट आई है, और कोशिश मैं यही करता हूँ हायर एजुकेशन से संबंधित जो भी अपडेट्स आती रही है उसको मैं देता ही रहता हूँ कि क्या कुछ न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत चेंजेस हुए हैं, कई सारे अपडेट्स मैंने दिए हैं, तो संभवित हो वहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो उम्मीद है कि बातों को आप समझ पा रहे हैं। और वीडियो का सेशन आपको अगर कहीं से भी पसंद आया होगा, बहुत सारी मैंने बातें की, लेकिन अभी जो है वीडियो को आपको क्या करना है, लाइक करना है ताकि हमारा मोटिवेशन और जो है अप्रिसिएशन बढ़ा रहे, ताकि हम ऐसे ही कंटिन्यूस आपको अच्छे कंटेंट देते रहें। शेयर करिए मैक्सिमम दोस्तों के साथ ताकि उनको भी इससे हेल्प मिल सके। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आप प्रेस कर लीजिएगा ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। थोड़ा है लेकिन क्वालिटी है। आपको लग रहा होगा कि ये कंटेंट बहुत छोटा है, क्वेश्चन कम है, लेकिन क्वालिटी कंटेंट या क्वालिटी जो है मैं वीडियो आपको देने का कोशिश करता हूँ। ऐसा नहीं मैं कर सकता हूँ पचास क्वेश्चन एक वीडियो में, ऐसी बड़ी बात नहीं है। मैं ऐसे ही एक से एक घंटा या डेढ़ घंटे लगेंगे पचास क्वेश्चन मैं कवर करा दूंगा, लेकिन वो एक्सप्लेनेशन नहीं होंगे। जैसे कि आप एग्जाम में आप जाकर देते हो वैसे ही आपको फील होगा। ठीक है, तो उम्मीद है कि बातों को आप समझ पा रहे होंगे, क्योंकि आपने पीजी क्वालिफाई कर रखा है। ऐसा नहीं कि आप छोटे बच्चे हैं, ग्रेजुएशन किया फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया, उसके बाद भी आपके पास बहुत सारी डिग्रियां होंगी, नो डाउट मुझे पूरा बिलीव है। तो आप बातों को समझ पा रहे होंगे। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। एग्जाम से रिलेटेड अपडेट मिलेगी, अब हायर एजुकेशन से संबंधित जो भी अपडेट्स है वो भी मैं आपको देता रहूंगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।